भारगव आरवेदा संस्थान से मैं डाक्टर अभीमन्दी भारगव नवर्ष 2018 के हादिक सुब कामनाई देता हूँ नवर्ष के आगमन के साथ सिसी रित कभी आगमन हुआ है जिसमें ठंड अधिक होने से पाचन क्रिया तेज हो जाती है भूख अधिक लगती है मतापा से ग्रशित लोगों भूख से कम भूजन लें अपने वजन को ना बढ़ने दें बच्चें एवंग नवजिवक मेवे बादाम शुहारे खजूर से मिलने वाले पोशक तक्तों से सरीर का विकास एवंग रोग प्रतिलोदक छमता का विकास करें बुजूर्ग लोग पान से साथ दाने खजूर को दूज में उबाल कर कमजोरी और दर्दों को दूर भगाएं इस मौसम में गरिस्ट और देर से बचने वाले भोजन को अक्सर लिया जाता है जिससे कब्ज का होना स्वाभाविक है कब्ज से ग्रशित लोग छोटी हरण को देशी घी में भून कर एक चम्मच रात को सोते समय गुनगुने पानी से ले यदि छिर भी किसी सारीविक समस्या से ग्रशित हो तो भारगव आरवेजा संस्थान से संपर्क करें हमारा नमबर डबल एट वन तरी एट तरी जिरो एट तरी जिरो है हमारे संस्थान में आप संपर्क करके घर बैठे अपनी जरूरत के लिए सवप्रत्चत सुद्ध एवंग सफल आरवेदिक उप्चार प्राप्त करें हमारे यूट्यूब को सेयर और सबस्क्राइब अधिक से अधिक करें जिससे लोगों को लाप्राप्त हो नमस्कार